नमस्कार जनता टेलिविजन को प्रस्तुती दर्शन दिगदर्शन कारिक्रम्मा म गोपिरमणुपाद्याय दर्शकहर लाई हार्दिक स्वागत अहिवादन गर्दछू पुर्विय देश वाने रचिनीने हिमाली उपमहाद्यव का मुलुक हरु मध्धे हामरो देश नेपाल एक हो यहाँ प्राचीन काल देखी नहीं रिशी महर्शिय और ले प्राच्य विद्याविज्ञान को श्रिजना गर्दई आये इविशे वस्तु हरु बईदिक बांगमय देखी लियर तिरपिटक बांगमय समेत मां संगरीत रहे काचन इने रिशी महर्शिय और दर्शनिक हरुर निति सास्त्रकार हरु को व्यक्तित्त और कृतित्त को परिचय कारुप मां प्रस्तुत गरिने कारेक्रम को नाम हो दर्शन दिक दर्शन आजगो प्रस्तुति महां हमिले बद्ध दर्शन का प्रमुक्त सिधानतकार आचारे हरु को परिचय दिने क्रम मां बद्ध धर्म दर्शन मां काम गरेका नेपाल का बद्ध विक्ष्यू तथा अन्ने बिद्ध्वान हरु को परिचय का साथ है उनियोर को कृतित्त का बारे मां चर्चा गरने शहूं, शाथ मां केई निदिवचन अरूपनी परस्तुत गरने शहूं, आज़को पईलो परस्तुति मां दुन्ड बाहदूर बजराचार्य जसको जन्म दुहेजार चार साल मां वहेको थियो। बोध्य दर्शन्र साइत्यलाई नेपाली बांगमयमा अवत्तरन गरावने काम मां बिक्षू अम्रितानन्द पक्षी पचे दुन्ड बाहदूर बजराचारय को नाम अधर पुडवक लिनुपर्द शहूं, बोध्य शास्त्र को शकलाधार तिरिपिटक का बिविन्न निकाय हरु मद्धे दिर्ग निकाया, मज्जिम निकाया, सम्युक्त निकाया, जस्ता महान ग्रंथ और लाई, नेपाली बाशार नेवारी बाशामा समेत अनुबाद गरने काम लाई, दुन्ड बाहदूर बजराचारे ले शहाजै शंपन्न गरिदिये का छन, उनलाई इस कारे मा लागन अप्रेरिद गरनु हुने मान भावोर को प्रेरणा को समर्ण गरदई धुन्ड बादूर बजराचारे ले बन्द चन, विश्यस गरी अम्रितानन्द महानायक बन्ते परती म चिररेणी नेई छो, जसको एक तिहाई सुत्र हरुर, प्राहे सवई पाद किपणी हरु वहाँदार अनुधित बोद्ध कालीन गरन्त हरु बाट जस्ताको तस्ताई सारियका हुन। क्यावल कताई कताई बाशिक तुरुटियोरु मात्र सही संचैयेका हुन भन्ने, बने कताई अपुराकुराहरु मात्र पुरागरियेका छन। मलाई या सम्म पुरेवने काम मा परत्यक्षवा परोक्षिरूपले सनाई प्रेरित गरनों ने भीक्षु सुदर्शन मा स्थविर परती किर्तक्यता प्रकटगरनों मा आपनों प्रतम कर्तब बेठान दचु तिस्ते अमुल्य सुजाव का लागी अखिल नेपाल अज्यक्ष्य स्तरदेय बुद्धकोस मा स्थविर परती आभारी छो यो वाल चेहीं आपनो अनुबाद को भुमिकामा इस्तो बन्नुवाएको थियो ये इस्तो अनुबाद परती आंफुले गरे का कारे होर को बिनम्रता पुर्वक भावना व्यक्तगरनों ने दुन्ड बाहदूर बजराचारे को विशेस्ता देखींच यो संपूर्ण काम को स्रेय आपुद ता चनाईचन तर इसको स्रेय अरुलाई पनी दिने चाहांचू लेखरू को बशिष्ट या देखना सकींच दुन्ड बाहदूर बजराचारे को जन्मा 2004 साल मा ललित पुर जिल्ला क अर्थ शास्त्र मा लेखरू कानुन सास्त्र मा बीयल पास गरनु वहेगो थियू संपुर्ण परिवार ने बुद्ध धरं परती आस्ताराखने वहेकाले शामें उमेर देखी येस तरम धर्सन परती आकृस्ट वहेरा काम अगाडी बढाईएगो थियू एसे कारण पर्थम बुद्ध बचन हरु कारूप मां आनियेको तिरपीटक हरु को अध्येन गरने क्रम माने नेवारी भाषा मां तेस अध्येन लाई लिपिपद्ध गरना सफल भाहिको कुरा अपनो अनुभब मां बताउनु रा अनुभब रा संस्मनल हरु मां बताउनु अध्येको छो एस वाटा था अँचा बहुवाशिक नेपाली समाज मां नेपाल भाहसा मां गरिये को अनुभब लाई अरुली सहज रूप मां बुजन नसकने भाहिपची सरपर्थम वाले दिरगनिकाय नामक बुद्ध गरन्त लाई नेपाली भाहसा मां अनुभब गरे पाईने यस मज्यम निकाय नामक बुद्ध गरन्त को पनी नेपाली भाहसा मां अनुभब गरी दियर यस छेत्र मां अध्धेन एवं अनसंधान गरने हरु का लागी ज्यादेई शुगम बन्न पोईगो अवस्था छो मां आफेले पनी यस सोद कारे मां दुद बादरु ब परशस्त आधार प्राप्तगरी को जुँ यस वायक वाले अन्य अनेकों बद्ध धरमदर्सन सह सम्मंधित गरन्त हरु को अनुभब गरी दियर राष्ट्रलाई ने ठुलो योगदान गरी को दिखीन छ इने त्रिपितक गरन्त हरु को अनुभब को महत्तो लाई सुरी के सिंग्ड बद्ध भिहार दोरजा संग नायक समृतिकोष बाटंपनी सम्मानित एवं पुरश्करृत उन७ब को थिओ यस यसको साथ ही रतना कर महा भिहार हम पूच द्वारा त्रिपितको अनुभश अनुभदक वहने रा सम्मानित पनी उनुभब को थिओ इसम्पुर्ण कारे अरको संपाधन र अनुवाद जस्तो अत्यनत जिविवारी पुर्ण काम मा क्रियासिल भुमिका गई कारण बद्ध बांगमय का छेत्रमा पर्तिस्थीत व्यक्तिका रूप मा वहां परिचित हुनुँँछ यो थियो दुन्डबादुर बजराचारे को परिचाय आवम के नितिवचन का विशय मा प्रवेश करने चाहांचुँछ इसको आजगो पहलो प्रसंग मा संपुर्ण लोक ले उदियमान सक्तिको पुजागर्थ पतनशिल सक्ति अरुको हैना वनने सम्मन्द मा यो नितिवदेली बताएगो छा उत्तिथा एव पुज् कामन्दग्य नितिशास्त्र को पांचों अध्यागो बईशठ्य उपद्य हो आपनो कार्या सिद्ध गर्न चाहने मानिश ओड़े जयले पनी उदियमान सक्ति लाई मात्र पुजागरे का उन्चन आपनो जिवन भाट निराश भायर पलायन को बाट रोजे का हर लाई कसले अर्थात पतन शिलावर लाई को सेले ध्यांदेदेन उदियमान सक्ति लाई को मात्र है सम्मान सर्दाव हो बन्ने कुरा यो नितिशाले पतावनों हो फजे कुरा हो इस्तेगेरियार को परसंगा जदी सुकै आकास पाताल गड़े गरे पनी आखिर आखनो श्यागी चाहन मन्ने संबंधमा यो नितिशाले पताये को च उत्पतितों तरिक्षम भई गच्छतों पिमही तलम दावत प्रिथिवम सर्वा नादत तम मुपतिश्ठते पंच तंत्र को दोसरों अध्या को एक्षे उननन्चाले पत्दे हो यो इसको तात्परे हो कुनाई पनी मानिसले आपनो कारे संबन गर्न का लागी चाहे अंतरिक्षे माउडना उरोस या पृथिविका चारही तिरह कुना गुमश तरपनी कुने न कुने मानिस को स्वयोग भिना तेसले कुने पनी काम सफलता पुरुवक फत्यगर्ना शक देई न बन्ねकुराये नितिवचनले बतायो इ विशेवस्तों रियस्ता हुन्छन ज़सको कता ही पनी तुलना हुदाइना, बन्ने सम्मध्नमा यो निती पदेले बतायेगो छो नास्ति द्रिशं संबननम त्रिशुलो के शुविद्यते यथा महित्री चलो के शु दानम च मधुरा च वात मत से पुरान को सती सो अध्याए को पद्य हो इसको तात्परे हो इसे थो विशेवस्तों को तुलना अन। अन्य विशेवस्तु संग कहीं कहींले पनी गर्ण सक देए ना, तीकु रावरू श्ञ्त्पमिती पावन मुस्कील म adventurous यस्तो की परगाहड मित्रता यो श्ञ्त्यमिती पावन सक किदेना, त्यों भ परिष्ट्रम विश्वास्ले महात्रे आर्जन हुँँच, दोस्त्रो दान सिल्ता अथमा त्याको भावना अरुलाई स्वयोगगर्ने भावना त्यास्त्रो मिठो बरली वचन, ये असाद्य एदी महत्पुन कुरा हुँँच, जसको अरु विशेष अगो कहले बिनी तो ना उनसक्दाईन, बन्ने कुरा यो नितिपद्देले बतायो, इस्तेगरी अर्गो परसंग, अतियार भन्दा पनी खतरना कटु वचन हुँच, बन्ने सम्मन्दमा यो नितिपद्देले बतायको छ, नत था तप्पेते विध्य, पुमान बाणै, शुमर्म गई, ये था तु अध्याय को पद्दे हो जो, इसको तात्परे हो, तेति सारो पीडा मर्मस्थालमा लागे को बाण ले पनी मानिस लाई ठुलो पीडा हुना सग्वईन होला, जती की दुराचारी होरले अधिका आपना प्रतिद्वन्दी होरले परहार गरे को कटु वचन को पीडा जस्तो अर्थात बाग बाण, प्रतेक्से बाण बन्दा बाग बाण सावे खतरनाक होंचा है, बनने संपद्दमा यो नितिपद्देले बतावनों भजेगो को राहो, इस तेगेरी आरको परसंगा, इस प्रकार को सवा बयका मानिस लाई का पास्मा संपदा स्वयम आउंचन, बन अभ्यस्णमस्तरांतम महत्साम महामतिम परविशंति सदा लक्ष्वया, सरित्पति मिवा पगा, कामन गिये नितिशार को तेवं अध्याय को सातुं पद्दे हो यो, इसको उतात परे हो, कुने परकार का दूरवेशन हरुबाट नितांत मुक्त रहे को र, दूर दिष्ट पतात्ति, सहित को बुद्यमान बयक्ति कापास्मा भहत्यक्र नईतिक संपदा हरु आफ्याय लागच्ण, जा सरी समुध्रमा नदि हरु बगयु पूददति तिस्तुयोँ व्यक्तित्त कापास्मा पणि, ती संपदा हरु संपदा हरु आए परचन geography, सरी, समुद्रमान सत्यमेव बर्तम यस्त, दयादीनेश श्रवथा, कामकरोध हुववशे यस्य, तेनलोकत्रेम जितम, महानिर्वान तंत्र को एकाईशम पद्य हो जो, इसको तात्परे हो, जुन मानिस को सत्यताने बर्त छो, वने तेस्ता मानिस ले, दिन दुखियरु को दारगर्नमा सनही व यसका साथ है अनन्त चाहना अरुपनी लाई पनी रीष्र रागर लाई जोसले बश्मा राखेको उँच, तेसका बश्मा संपुर्न संसार नहीं रहेको उँच, तर यस्तो व्यक्ति सारे दुरलव उँच, बने संबन्धमा योनिती वचले बतायो, इस्तेकरियार को परसं संबन्धमा योनिती वचले बतायो छा, दाता लगुरपी शेव्यो ववती नक्रपणो महानपी समर्द्धया, क्रिपोंत स्वाधु जल प्रित्य लोकस्यन समद्र, पंच तंत्र को दोसरो अध्यार को एकानभ्यों पद्धे हो यो, इसको तात परे हो, उदार दिल भहेका मानचे, उदार चित्त विरत्ति भहेका मानचे, साने किशिम को मानिश दानी रहे चबने, तो अफ़े ठोलो मानिश जोस्तो की पानी का लागी बिशाल पानी ले भरिये को समुद्र भन्दा, मीठो जल भहेको कुआ सारे उपविकतो हुन्छ, अर्था देराई बस्तो वरू, देराई दनसंपति भहेको मानिश भन्दा, दानी मानिश सानो भायपनी त्यो महत्तपुड़ा हुन्छ वन्ने कुरा एस निदिवचन ले बतायो, यस्ते गरी संगत्र मित्रता अपनो बराबर का हैशियतोर संग गर्नु राम्र हुन्छ वन्ने संब यो निति पदेले बतायो चा आईशोरियात सहसंबंद नकुरियात्च कदाचन गतेच गोर ममनास्ति आगतेच धनच्या चानक्यनिती को तिन तिसरो अध्यायको तित्तिशों पद्य होयो इसको तात्परे हो आपु वन्दा पद्र पर्तिष्टा ओहदामा र सिर्शंपत् संग सरसंगत्र हिम्चिम गरनु बढवने कुरा नोक्सान दायकूंछ एदी तेस्तो मानिश संग संग हिरनु पर्दा आपनो कुने गरनाना होदाईना नाम उसेगु मत्रे अगाडी आऊँछ तेसो वहको ने आपना गर्मा कदा जित्त्य मानिश आयो औने तेसको स्वाग संग दितर शंगर संग्ध गास्न बढवने कुरा योओ निति पद्द बढवातायो स्ताईगरी अर्गु पर्शंग समय नाय पर दahlt जस्तो काम्पनी गर्नत ताउश हिनु पर्दा बने संग्धम काले सहिषनु गिरिभध अशりषनुिचाTo कांपनी सम्धने नापि बः चत्रुन प्रियानी समधाहरन क्रामन्दकिये नितिशार को दसों अध्यागो चत्तिसों पद्धेवो यो इसको ताथ परे हो आपनू कारे शिद्धीगर्नु परने अवस्था आई परे को खड़नमा मानीश पाहरन परवध जस्तेई सहनशिल बनन शकनू परदा चा त्यस्तेगरी समय आई परे वने अगवस्था असेशनू अधा जलन शील पनी होन सकनू परदा चा त्यस्तेगर कारले समय आई परेको बेलामा मित्रहुर लाई जस्ते ही सत्र लाई पनी कान्दमा भोके रहन शकनू पर्द छा बन्ने कुरायो ब्याहार स्वामन्दी निती ले पतायो इस्ते केरी आरको प्रसंग अरुको स्वयग नवई कसे ले पनी उन्नती गरन सकद है न बन्ने परकाब्यन कवया परद्रवेन द्रवेन चेश्वरा निरलोठी तेन स्वक्रितिम पुष्ण एं त्यद्धनेक छे राजाता तरंगली को पांचमध्या को उन्नन साथियों पद्य होयो इसको तात्परे हो अर्का का रचना हरुको साहरा लियर रचनाकार बन्ने अर्का को संपति मात ही राजाइद गरे रह अभू द्हनि बन्ने जस्ते आजयको जमानामा इस परकार का माहनिसोरले अपनों कुरा पुष्टिगार न कोई दचन रहु तेने हरुको मात्र बलावाला भाय को देखिँ चा अर्थात्थ अर्का को रचनामा आपू मालीकोनी अरका को संपत्ति में आपने आले को नहीं परविर्ति यो धरै देखिन चाई इस्तो वाड़ बचन पर्दशा वन्ने कुरा यो नितिपर्चन को बनाई हो इस्ते गिरे और को परसंगा जा आपना बोली को कुने ही महत्त हो ने तेस्तो ठाव बोलनों ने व्यकारो वन्ने को महारत उद्योक परवको बत्तिशों अद्यायको नभ्यों पद्धे हो यो इसकोतात परे हो जुन ठाव मां आपना बनाई हरू या असल सुक्ति हरू को दुरूपय गोंच या गलत अर्थ लगाइन चा बने तेस्ता ठाव मां प्राग्य जनले क्याई बोली रहनू कहीले पने उचित हुदाईना रा बरू बोईरो मानिसले जास्ताई सुने पनी नसुने गरे रा उपेच्छय गर दिनू बेश हुँँचा बन्ने कुरायो निती बचनले बतावनू कहले को हो इस्ते गेरे और को परसंगा क्ये यस्ता कुरावरू हुँचान तिनलाई त्याग ग कुरोद मुखिम, भारयाम, निष्नेहान, बांधवान त्यजेत यो ब्रेज चानके सतक को चानके निती को चौत अध्या को सोरहुपद्य हो यो इसको तात्परे हो प्राणी माथी जया नगरने तेस्तो कुने पनी धर्म चाबने तेलाई तेस्तो धर्म लाई त्यागी दि त्यागी दिनु ने ठिक हुँँँचा, सनाई वरी कल्जगणा मत्रे भाहिरानी लफडा मत्रे भाहिरानी इसता साधर मिलियोर शंग अलग भाहर भाहता ने बेशुँँचा, बने स्नेर रहित भायका आपना बंदु बांधवारू चानमाने तिनेहरू लाई चाड़ दि बताओनों खजेगो इस कोराल आपनी शापेक्षतामा गरन गरन पर्दशा वन्ने कोरा हो इस्तेगेरी और को परसंगा मानिस को मंगल कल्यान हुने केमल दुई वाटा बाटा आवरू चन वन्ने संबंधमा यो नितिपदेले बताये को चा दावेव कथिताव सद्भी अठाशियों पद्दे हो इसको उतात परे हो अरे विद्वान महनेर कहलाई एका व्यक्तित्त हरू हो इस संसार मा केवल दुईवर्णा कोरा हरू मात्र सारी मत्त पुण मानिंचन पोहिलो आहिम्शा अर्थात अर्कालाई कोहिले ही पिनी दुख न दिनी काम रद दोस्रों असेलाई पनी चोट पुर्यवने नो पुर्यवने ब्यभार अथमा आचरन और अर्को सत्यता जस्मा सवाहिक हाल का असल कर्मोरू पर्तिष्ठित रहे का हुँँचन इदुईवटा ब्यभार नहीं सब्द्दा उत्तम ब्यभार मानिंचन मन्ने कोड़ा यो निती वचले अर्को परसंगा मानिचले हरेक परिस्थिति मां आपनो पवित्रता कायम गर्नु पर्थ चा बनने संबंधमा यो निती पद्दे ले बतायेगो जा बाचा सोचम च मनसा सोचम इंद्रिय निग्रह सर्व भूत दया सोचम एता सोचम परार्थिनम ब्यत चानक्य सतक चानक्य निती को सातों अध्यायको विशों पद्दे हो जो इसको तात्परे हो मानिचले एदी आपू लगायत का सबय को कल्यान चाहान चा बने सबंधा पहले बोली में पवित्रता कायम गर्नु पर्थ त्योबने को सत्यता हो तेस पची मानिचिक पवित्रता कायम गर्नु आवश दया भाव राखनु नहीं, अर्गो पवित्रता हो, और यो समय वद्ना ठुलो पवित्रा वता पनी, एई दया भाव नहीं हो, भन्ने कुरा यो निती पदेले बतायो, इस्ते गरी अर्गो परसंगा न पढ़नु जस्तो हीनता और क्याई पिनी वहीना, भन्ने सम्मन्नमा यो हीना, सहीना, सरो अवस्तोसु ब्रहत चानक्य निती को दसम अध्यागो पईलु पद्दे हो यो, इसको तात परियो धन्संपत्ती न भाव पनी त्यसलाई हीनो बनेर बन्न मिल्ले ना, किनमे उजसरी पनी बात्ना सकता चा, स्वमे को करमा मायनिस ले त्यसको ब्यवस्ता पनी गर्न सकता चा, तरव विद्यारूपिरमा थनले अध्याट न इसको बात्यों पनी व्यानिस रहे चावने त्यो मानी सवय को दयावाट रहे पनी उ परतिस्ठापित मानी चा, अर्थात विद्यान नहुन, अध्यान नगर्न ने सबन्ना हीनता को कारण हो अ गन निको प्राच्य विद्ध्य अभिज्यान को उधिमपस्थाल मद्धे एक मानियक को एस भुच्छत्रवाट अरुलाई पनी इविशेवस्तु बारे परिचित गरावने उद्धेशले आयजनागरिये को कारेक्म को नाम हो दर्शंदिक दर्शंदु अजला एतिनी निविदन गरे का साथ मोगो पिरुन उपाद्यायो विदा मंगत चूद धन्यवाद नमस्कार